Hello students, I am doctor Vinod Kamble. Previous तीन वीडियो में हम लोग ने तीन अलग अलग लेबर एक्ट के बारे में पढ़ा था, जिसमें सबसे पहले हम लोग ने ट्रेड यूनियन एक्ट के बारे में पढ़ा, फिर नेक्स्ट वीडियो में हमने फैक्ट्रीज एक्ट के बारे में पढ़ा, उसके बाद के वीडियो में हमने इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट के बारे में पढ़ा। अभी इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर हम लोग child and women labour act के बारे में पढ़ने वाले हैं। सो, सबसे पहले हम लोग चाइल्ड लेबर एक्ट के बारे में पढ़ते हैं। सो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने क्या किया कि Child Labour Act 1986 जो है वो फॉर्मुलेट किया, और इसके पीछे का ऑब्जेक्टिव ये था कि जो भी इंडिया में चाइल्ड लेबर प्रैक्टिसेस होते हैं उसको कंट्रोल करना और उसको रेगुलेट करना। फिर 2016 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इस पर्टिकुलर एक्ट के अंदर काफी सारे चेंजेस लाए और इस पर्टिकुलर एक्ट के अंडर 14 एज के अंडर अगर कोई भी चाइल्ड होगा तो वो किसी भी तरीके के एम्प्लॉयमेंट में इन्वॉल्व होगा नहीं। ऐसा ये नया कानून जो है वो गवर्नमेंट ने बनाया, क्योंकि आपको पता है कि 14 के नीचे जो भी बच्चा होता है उसको राइट टू एजुकेशन एक्ट के अंडर उसको कंपलसरी एजुकेशन प्रोवाइड करना जरूरी है। सो Child Labour Act के अंदर एक चेंजेस लाया गया कि 14 एज के नीचे कोई भी बच्चा जो है वो किसी भी तरीके के एम्प्लॉयमेंट में इन्वॉल्व होंगे नहीं। और उसी के साथ साथ कोई भी बच्चा अगर 14 इयर्स या उससे ऊपर के एज में होगा तो उनके लिए भी बहुत सारे यहाँ पे रूल्स एंड रेगुलेशंस और प्रोविजन जो है इस पर्टिकुलर एक्ट के अंदर बनाया है। मतलब अगर बच्चा 14 इयर्स या उससे ज्यादा होगा तो किस तरीके से उसका एम्प्लॉयमेंट का कंडीशन होना चाहिए, उसका वर्किंग कंडीशन कैसा होना चाहिए, उसको क्या-क्या फैसिलिटीज अवेलेबल होनी चाहिए, उसके बारे में इस पर्टिकुलर एक्ट के अंदर बताया हुआ है। सो ये 2016 के बाद में जो एक्ट के अंदर चेंजेस हुए हैं तो उसके बारे में थोड़ा सा हम लोग पढ़ते हैं। ना सबसे पहले यहाँ पे दिया है कि ऐसे कौन से कौन से ऑक्यूपेशन है जहाँ पे चिल्ड्रन जो है उनको काम करना अलाउड नहीं है, प्रोहिबिटेड है। सो, उसमें सबसे पहले है कि ट्रांसपोर्ट ऑफ पैसेंजर्स, गुड्स और मेल बाय द रेलवे. मतलब रेलवे में अगर सपोज पैसेंजर्स का जो ट्रांसपोर्टेशन होता है या गुड्स का या किसी भी मेल वगैरह लेटर्स वगैरह का जो ट्रांसपोर्टेशन होता है तो वहां पे चिल्ड्रन जो है वो काम नहीं कर सकते हैं। फिर सिंडर पिकिंग, सिंडर पिकिंग का मतलब क्या होता है, जो राख होती है जलने के बाद में जो राख बचती है तो उसका पिकिंग करना, मतलब कि उसको उठाने वगैरह का जो काम होता है उसमें बच्चे काम नहीं करेंगे। फिर ऐश पिट क्लीनिंग, मतलब क्या कि जो राख का जो गड्ढा होता है, पिट का मतलब होता है गड्ढा और ऐश मतलब क्या होता है राख, तो उसको क्लियर करने का जो काम है वो बच्चों को नहीं दिया जा सकता है। फिर बाद में रेलवे प्रीमाइसेस के अंदर जो भी बिल्डिंग का काम होता है वहां पे बच्चे काम नहीं करेंगे। उसके बाद में रेलवे स्टेशन के ऊपर जो भी कैटरिंग के स्टॉल्स वगैरह होते हैं तो उसमें भी बच्चे काम नहीं करेंगे, जहां पे बच्चों को एक प्लेटफॉर्म से दूसरे प्लेटफॉर्म पे जाना पड़ता है या एक ट्रेन में से दूसरे ट्रेन में जाना पड़ता है तो उसमें भी बच्चे काम नहीं कर सकते हैं। फिर बाद में नेक्स्ट वाला है कि यहाँ पे रेलवे स्टेशन पे किसी भी तरीके का कंस्ट्रक्शन का काम अगर चल रहा है तो वहां पे भी बच्चे काम नहीं कर सकते हैं।
देन अगर कोई भी पोर्ट वगैरह होगा, पोर्ट मतलब क्या, जहां पे बोट वगैरह जो होते हैं वो रुकते हैं, तो उसको पोर्ट एरिया बोला जाता है। सो वो पोर्ट एरिया जो होता है वहां पे बच्चे काम नहीं कर सकते हैं। उसके बाद में किसी भी तरीके का क्रैकर या फायर वर्क, जिसको हम लोग फटाके बोलते हैं, उसका सेलिंग का जो काम है वो भी बच्चे नहीं करेंगे। उसका अगर वो पर्टिकुलर शॉप का टेम्परेरी लाइसेंस होगा तो ऐसे शॉप के अंदर बच्चे जो है वो क्रैकर और फायरवर्क्स का सेलिंग का काम नहीं कर सकते हैं। और फिर बाद में स्लॉटर हाउस, स्लॉटर हाउस का मतलब क्या होता है, कत्ल खाना, जहाँ पे एनिमल्स को काटा वगैरह जाता है, तो ऐसे जगह पे भी बच्चे काम नहीं कर सकते हैं। सो, इस तरीके से कहाँ कहाँ जो बच्चे हैं वो काम नहीं कर सकते उसके बारे में ये लिस्ट जो है वो इस पर्टिकुलर एक्ट के अंदर दिया हुआ है। अभी यहाँ पे जो भी सेंट्रल गवर्नमेंट है उनके पास एक पावर होता है कि वो क्या कर सकते हैं, ये जो प्रोहिबिशन का लिस्ट मैंने आपको बताया उसमें वो लोग चेंजेस कर सकते हैं। उसके लिए उनको क्या करना पड़ेगा, ऑफिशियल गजेट जो होता है या सर्क्यूलर जो होता है या सिंपल भाषा में हम लोग बोल सकते हैं नोटिस जो होता है वो उनको इशू करना पड़ेगा। और ये नोटिस जो है वो तीन महीने एडवांस में उनको इशू करना पड़ेगा। सो, ये मैंने आप लोगों को जो भी प्रोहिबिशन लिस्ट है जिसके अंदर चिल्ड्रन काम नहीं कर सकते वो बताया, और मैंने आपको ये भी बताया कि यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पावर होती है कि वो लोग क्या कर सकते हैं, इन पर्टिकुलर लिस्ट के जो ऑक्यूपेशन है उसमें चेंजेस वो लोग कर सकते हैं। उसके लिए उनको ऑफिशियल गजेट जो है वो थ्री मंथ्स एडवांस में पब्लिश करना पड़ेगा। उसके बाद में एक चाइल्ड एडवाइजरी कमेटी जो होती है वो बनाई जा सकती है और वहां पे दस से ज्यादा मेंबर्स नहीं होने चाहिए। और ये पर्टिकुलर कमेटी जो है वो डिसीजन ले सकती है कि और कौन से कौन से एरियाज हो सकते हैं जहां पे चिल्ड्रन जो है वो काम करना अलाउड नहीं हो सकता या उनको काम करना प्रोहिबिटेड हो सकता है। अभी हम लोग देखते हैं कि Child Labour Act के अंदर जो भी बच्चे काम करते हैं उनके लिए क्या-क्या रेगुलेशंस अवेलेबल है। तो उसमें है working hours and period of working. तो वर्किंग आवर्स कितने होने चाहिए, तो यहाँ पे दिया हुआ है कि एक चाइल्ड जो है वो तीन घंटे से ज्यादा समय के लिए काम नहीं कर सकता है और उसको बीच में एक घंटे का ब्रेक जो है वो देना अलाउड है। मतलब बच्चा अगर एक बार काम कर रहा है तो तीन घंटे से ज्यादा वो कंटिन्यूअसली काम नहीं करेगा। फिर बाद में टोटल नंबर ऑफ आवर्स जो है उसके वर्किंग का वो छह घंटे से ज्यादा नहीं होना चाहिए और उसके बीच में उसको एक घंटे का एटलीस्ट इंटरवल या ब्रेक देना बहुत जरूरी है। मतलब एट अ स्ट्रेच बच्चा तीन घंटे तक काम नहीं कर सकता है, उसमें तीन घंटे के बाद में या उसके आजू बाजू में उसको एक ब्रेक देना बहुत जरूरी है और बच्चा एक दिन में यहाँ पे छह घंटे तक काम कर सकता है। उसके बाद में जो भी चाइल्ड एम्प्लॉयज होते हैं वो शाम को सात बजे से लेके सुबह आठ बजे तक काम नहीं कर सकते हैं। फिर जो भी चाइल्ड एम्प्लॉयज है उनको ओवर टाइम अलाउड नहीं है, क्योंकि मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि बच्चा यहाँ पे सिक्स आवर्स तक ही काम कर सकता है, उससे ज्यादा नहीं काम कर सकता है और उस सिक्स आवर्स में भी उसको एक घंटे का ब्रेक मिलना बहुत जरूरी है। सो बच्चे को यहाँ पे ओवर टाइम अलाउड नहीं है। उसके बाद में अगर बच्चा किसी पर्टिकुलर एस्टेब्लिशमेंट में या किसी एक जगह पे उसने ऑलरेडी काम किया है तो वापस सेम डे पे दूसरे जगह पे जाके काम नहीं कर सकता है।
सो, अगर सपोज किसी बच्चे ने एक पर्टिकुलर एस्टेब्लिशमेंट में या एक पर्टिकुलर कंपनी में ऑलरेडी काम किया है, वहां पे उसने चार पांच घंटे काम किया, अभी वो दूसरे जगह पे वापस से जाके काम नहीं कर सकता है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट यहाँ पे प्रोविजन किया हुआ है। और हर एक जो चाइल्ड एम्प्लॉय होगा उसको वीक में एटलीस्ट एक बार डे ऑफ होना चाहिए, मतलब छुट्टी होनी चाहिए। तो ये सारे जो वर्किंग आवर्स और पीरियड ऑफ वर्किंग को लेके यहाँ पे Child Labour Act के अंदर बहुत सारे प्रोविजंस बनाए हैं, ताकि जो भी बच्चे हैं जो काम कर रहे हैं एस्टेब्लिशमेंट के अंदर, उनका किसी भी तरीके से एक्सप्लॉयटेशन नहीं होना चाहिए। अभी अगर सपोज ये जो अलग-अलग प्रोविजंस यहाँ पे बनाए गए हैं चाइल्ड एम्प्लॉय के वर्किंग को लेके, अगर उसको किसी भी एम्प्लॉयर ने फॉलो नहीं किया तो उनको क्या पनिशमेंट मिल सकता है? तो उनको इम्प्रिजनमेंट हो सकता है। इम्प्रिजनमेंट का मतलब क्या होता है कि उनको जेल हो सकता है जो एक साल तक का हो सकता है, और उनको फाइन चार्ज किया जा सकता है जो दस हजार से लेके बीस हजार रुपए तक हो सकता है। या कभी-कभी अगर बहुत ज्यादा सीवियर, अ, कोई भी एम्प्लॉयर जो है उसने फॉल्ट किया है तो ऑब्वियसली उसको दोनों भी, मतलब इम्प्रिजनमेंट भी हो सकता है और फाइन भी लग सकता है। अभी ये जो मैंने आप लोगों को Child Labour Act के बारे में बताया उसके अंदर कुछ चेंजेस किए गए हैं। तो उसमें क्या बताया है कि जो भी माइनर्स होते हैं जो 14 टू 15 इयर्स एज के होते हैं, तो वो लोग स्कूल डेज जब होते हैं तो उसमें तीन घंटे तक पर डे वो काम कर सकते हैं। मतलब जब उनका स्कूल चालू रहता है तो स्कूल जिस दिन चालू रहेगा उस दिन वो तीन घंटे तक काम कर सकते हैं, और जिस दिन स्कूल नहीं रहेगा उस दिन बच्चा आ-, आठ घंटे तक काम कर सकता है। उसके बाद में जो भी चाइल्ड एम्प्लॉयज होते हैं वो वीक में 18 आवर्स तक काम कर सकते हैं। सो वीक में 18 आवर्स मतलब आप लोग देख सकते हो कि उसको हफ्ते में एक दिन छुट्टी मिलेगा तो छह दिन बचते हैं, तो छह दिन डिवाइडेड बाय 18 आवर्स अगर आप लोग करते हैं तो एक दिन में वो तीन घंटे तक बच्चा काम कर सकता है, और उसका काम का जो टाइमिंग होगा वो मॉर्निंग सेवन से लेके इवनिंग सेवन तक होगा। इसके बीच में वो तीन घंटे कभी भी काम कर सकता है। अभी ये जो टाइमिंग है वो थोड़ा बढ़ा दिया है कि शाम को वो नौ बजे तक काम कर सकता है। मतलब पहले कैसा था कि सेवन पी एम के बाद में बच्चा काम नहीं करेगा, लेकिन अभी वो नाइन पी एम तक बढ़ाया गया है। और अगर सपोज बच्चे का स्कूल नहीं होगा तो वो फोर्टीन आवर्स पर वीक तक काम कर सकता है। सो ये सारे कुछ चेंजेस जो है वो Child Labour Act के अंदर किए हुए हैं, जिसमें मैंने आप लोगों को बताया कि स्कूल डेज होता है तो वहां पे बच्चा थ्री आवर्स तक काम कर सकता है, स्कूल डेज नहीं होंगे तो बच्चे एट आवर्स तक काम कर सकते हैं। फिर बाद में एक वीक में बच्चा 18 आवर्स तक काम कर सकता है और उसका काम का टाइमिंग जो होगा वो सात ए एम से लेके सात पी एम तक होगा। उसके पहले या उसके बाद में बच्चा काम नहीं करेगा। और अभी ये जो टाइमिंग है वो बढ़ा दिया गया है, नाइन पी एम तक बच्चा जो है उसको काम करना अलाउड होता है। और जब भी बच्चे का स्कूल नहीं होगा तभी बच्चा 40 आवर्स वीक तक काम कर सकता है।
तो ये सब मैंने आप लोगों को Child Labour Act के बारे में बताया, जिसके अंदर मैंने आपको बताया कि ये Child Labour Act जो है वो जो भी चाइल्ड एम्प्लॉइज होते हैं उनके प्रोटेक्शन के लिए बनाया है। और यहाँ पे 14 एज के अंडर जो भी बच्चे होंगे उनको बिल्कुल भी कोई भी प्रकार का एम्प्लॉयमेंट करना अलाउड नहीं है। फिर मैंने आपको बताया कि जो भी चिल्ड्रन काम करते हैं जो 14 इयर्स या उससे बड़े हैं तो उनको कौन से कौन से ऐसे एरियाज है जहाँ पे वो काम नहीं कर सकते, तो उसका प्रोहिबिशन लिस्ट मैंने आप लोगों को यहाँ पे बताया। फिर मैंने आप लोगों को बताया कि इसमें ये जो लिस्ट है उसमें चेंजेस पॉसिबल हो सकते हैं जो सेंट्रल गवर्नमेंट कर सकते हैं। फिर बाद में इसके लिए एक चाइल्ड एडवाइजरी कमेटी हो सकती है जो ये सब जो लिस्ट है उसके ऊपर काम कर सकते हैं। उसके बाद में मैंने आप लोगों को बताया कि जो भी चाइल्ड एम्प्लॉइज होते हैं तो उनके वर्किंग आवर्स और वर्किंग पीरियड्स कैसे होंगे उसके बारे में मैंने आपको बताया। और फिर बाद में इस पर्टिकुलर एक्ट के अंदर क्या-क्या रिसेंट चेंजेस आए उसके बारे में मैंने आपको बताया। अभी इस एक्ट का हम लोग सेकेंड पार्ट देखने जा रहे हैं जो है विमेन लेबर लॉ। आजकल आप लोग देखते हो कि नंबर ऑफ विमेन एम्प्लॉय जो है वो बढ़ते जा रहे हैं। काफी सारे विमेन जो है वो करियर ओरिएंटेड हो चुके हैं और इसके वजह से वो लोग जो है वो जॉब में एंट्री कर रहे हैं और नंबर ऑफ विमेन लेबर जो है वो बढ़ते जा रहा है। तो ऑब्वियसली इसके लिए ये जो विमेन लेबर लॉ जो है उसकी जरूरत महसूस होती है। तो जब कोई भी महिला कहीं पे भी जॉब करती है तो उनके लिए क्या-क्या प्रोविजन होना चाहिए उसके बारे में Women Labour Act के अंदर बताया हुआ है। अभी यहाँ पे वर्किंग वीमेन जो होती है उनके क्या-क्या राइट्स है जब वो फैक्ट्री में काम करते हैं तो उसके बारे में बताया हुआ है, जिसमें सबसे पहले बताया है कि जो भी वर्किंग वीमेन है उनके लिए सेपरेट टॉयलेट और वॉशरूम होना चाहिए और उसको प्रॉपर डोर होना चाहिए। देन सेकेंड है कि अगर सपोज किसी भी एस्टेब्लिशमेंट में या किसी भी फैक्ट्री में 30 या उससे ज्यादा अगर विमेन एम्प्लॉइज काम करते हैं तो उनको क्रेश फैसिलिटी अवेलेबल होना बहुत जरूरी होता है। क्रेश मतलब क्या होता है कि जो भी महिला होते हैं उनके छोटे बच्चे होते हैं तो उनको संभालने के लिए वहां पे एक क्रेश फैसिलिटी अवेलेबल करके दी जाती है, जहां पे ये जो काम करने वाली महिलाएं होती है उनके बच्चों को संभाला जाता है तो उसको क्रेश बोला जाता है। सो, अगर 30 या 30 से ज्यादा विमेन किसी भी फैक्ट्री में काम करते हैं तो उनके लिए क्रेश फैसिलिटी अवेलेबल करके देना चाहिए जहां पे उनके बच्चे जो है उनके ऊपर ध्यान रखा जा सकता है। फिर बाद में ये एक इंपॉर्टेंट चीज है कि हर एक जो फैक्ट्री होती है वहां पे एक प्रिस्क्राइब्ड वेट दिया है, मतलब एक बताया है कि इतना ही वजन जो है वो महिलाएं उठा सकती है, उसके ऊपर कोई भी महिला जो है जो काम कर रही है उस पर्टिकुलर फैक्ट्री में वो उससे ज्यादा वेट उठा सकते नहीं है। फिर बाद में कोई भी मूविंग मशीन्स वगैरह जो होती है, जो घूमने वाली मशीन्स वगैरह होती है, वह उसको क्लीनिंग करना या उसका ऑयलिंग करना वो किसी भी वर्किंग वीमेन के लिए अलाउड नहीं है। तो ये भी एक कानून यहाँ पे बनाया गया है। उसके बाद में जो भी वर्किंग वीमेन होंगे वो वीक में 48 आवर्स तक ही काम करेंगे, उससे ज्यादा वो लोग काम नहीं कर सकते हैं। फिर उनको कंपलसरी एक वीक में एक छुट्टी मिलना अलाउड है। मतलब कि हर एक महिला जो है वो एक दिन का छुट्टी ले सकती है एक हफ्ते में। उसके बाद में महिला जो है वो एट अ स्ट्रेच पाँच घंटे से ज्यादा काम नहीं कर सकते, उनको बीच में एक ब्रेक देना जरूरी है। Then next one is कि महिला जो है वो मॉर्निंग सिक्स ए एम से लेके इवनिंग सेवन पी एम तक काम कर सकती है। उसके बाद में है कि कोई भी महिला जो है उनको रात को दस बजे से लेके सुबह पांच बजे तक काम करना अलाउड नहीं है और उनका शिफ्ट जो है वो उनका जो भी वीकली ऑफ होता है उसके बाद में जो है वो चेंज किया जा सकता है, बीच में उनका शिफ्ट जो है चेंज किया जा सकता नहीं है। तो ये सारे राइट जो है वो Women Labour Act के अंदर विमेन को प्रोवाइड किए गए हैं। अभी इस एक्ट में भी कुछ चेंजेस आए हुए हैं रिसेंटली, तो उसमें क्या-क्या चेंजेस आए हैं देखो यहाँ पे कि यहाँ पे नाइट शिफ्ट्स के बारे में थोड़े से चेंजेस किए गए हैं कि महिला जो है वो सेवन पी एम से लेके सिक्स पी एम के बीच में काम कर सकते हैं और उनको क्रेश अरेंजमेंट जो है वो पांच साल तक के बच्चों के लिए अलाउड किया जा सकता है। मतलब अगर किसी भी वर्किंग वीमेन का पांच साल तक बच्चा है तो उनको क्रेश फैसिलिटी या अरेंजमेंट जो है वो अवेलेबल करके देना चाहिए। सो, इस तरीके से इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर मैंने आप लोगों को Child Labour Act के बारे में बताया और मैंने आप लोगों को Women Labour Act के बारे में बताया। सो, इस एक्ट को आप लोगों को थोड़ा सा समझना है। ये वीडियो को अगर आप लोग दो तीन बार सुनोगे तो डेफिनेटली आप लोगों को ये Child Labour Act और Women Labour Act जो है वो समझ में आएगा। और जैसे मैंने आप लोगों को पहले वीडियो में भी बताया था कि ये एक्ट अगर आप लोग याद रखोगे तो इसकी वजह से आप लोग कहीं पे भी अगर जॉब पे जाते हो या फिर आप आपका खुद का अगर बिजनेस शुरू करते हो तो वहां पे आप लोगों को ये सारे एक्ट जो इसकी जरूरत पड़ सकती है। So thank you students, please do like, share, comment and subscribe to my YouTube channel and also recommend my channel to your friends. We will meet in the next video.